नमस्कार मित्र, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो कन्या राशि वालों, हो जाइए सावधान, आपकी जिंदगी किसी बड़े खतरे का शिकार होने जा रही है और यह घटना देखकर आपको सांप सूंघ जाएगा। मित्रों, इन तीन दिनों में जो घटना आपके जीवन में घटने वाली है, ऐसी घटना के बारे में ना तो पहले कभी आपने सोचा था और ना ही ऐसी घटना को देखा था। एक चेतावनी दी जाती है कि कमजोर दिल वाले इस वीडियो को बिल्कुल भी ना देखें। मित्रों, यह तीन दिन यानी कि 18 अगस्त, 19 अगस्त और 20 अगस्त आपके जीवन में जो घटनाएं लेकर आ रहे हैं, यह घटनाएं कोई साधारण घटनाएं नहीं हैं। मित्रों, इन तीन दिनों में आपको कौन सी सावधानियां बरतना पड़ेगी, कौन सी चुनौतियों का सामना करना पड़ेगा और कौन सी घटनाएं घटेगी जो आपके जीवन पर प्रतिकूल प्रभाव डालेगी, इस वीडियो में हम आपको यही सारी जानकारी देने वाले हैं। हमारी इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा। मित्रों, हमारे गुरुजी ने बड़ी ही मेहनत से इस वीडियो का निर्माण आप सभी के लिए किया है, तो हमारी इस मेहनत के बदले आपसे सिर्फ इतनी सी विनती है कि वीडियो में बताई गई एक एक बात को बड़े ही ध्यान से सुनिएगा और अंत तक वीडियो में बने रहिएगा। मित्रों, सबसे पहले तो जो भी भक्त अपनी माँ से प्यार करते हैं, इस वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में केवल माता रानी के सच्चे भक्त ही प्रेम से जय माता दी लिखिएगा। माता रानी उनकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करेगी। तो चलिए मित्रों, आप सभी का कीमती वक्त गवाए बिना बढ़ते हैं अगले तीन दिनों के महत्वपूर्ण राशिफल की ओर। तो मित्रों, जो बातें आपकी दिल और भावना से अधिक जुड़ी है, उसके बारे में कुछ प्रगति ना होते दिखना आपको बेचैन कर सकता है। अर्थात मित्रों, जो बातें आपके बहुत करीब थी, जिन बातों से आपको बहुत लगाव था, वह बातें आगे नहीं बढ़ेगी। और वह बातें आगे क्यों नहीं बढ़ रही है, इस बात का आपको जल्दी से पता लगाना है। मित्रों, आपको बता दें कि केवल इसी बात पर पूरा ध्यान लगाए रखने की वजह से आपको अधिक नाराजगी महसूस हो सकती है, क्योंकि आप अपना सर्वस्व न्योछावर इसी बात पर कर रहे हैं जिस बात में बिल्कुल भी प्रगति नहीं है। जी हाँ, जो काम और बातें आपके नियंत्रण में हैं उसे करने की कोशिश करें, क्योंकि ऐसा करना आपको सकारात्मकता प्रदान करेगा और आपके अंदर एक सकारात्मक स्वभाव का आनंद प्राप्त होगा।
मित्रों, आपके काम के स्वरूप में थोड़ा बदलाव लाने की आपको आवश्यकता होगी। जिस गति से और जिस योजना से आप काफ़ी समय से कार्य कर रहे थे वह अब पुरानी हो गई है। अब आपको कुछ नयापन लाने की आवश्यकता है। साथ ही खुद के द्वारा बनाए गए कुछ नियमों का ठीक से पालन करना होगा। कुछ ऐसे नियम आपने वर्तमान में बनाए हैं जिनका पालन करना आपके लिए कठिन हो रहा है, तो आपको बता दें कि अपने नियमों का पालन ठीक से करें और यदि रिलेशन की बात आपके लिए आगे बढ़कर प्रयत्न नहीं कर रहा है तो रिलेशनशिप के बारे में दोबारा सोचना होगा, क्योंकि आप पार्टनर पर दबाव बनाकर रिश्ता आगे नहीं बढ़ा सकते हैं मित्रों, क्योंकि कोई भी रिश्ता जोर जबरदस्ती का अच्छा नहीं लगता है। वहीं आपको बता दें कि आपके द्वारा कई बातें और किए गए कामों में काफ़ी अंतर होने की वजह से किसी व्यक्ति को आपकी भावनात्मक तकलीफ से गुजरना पड़ सकता है। आपके द्वारा मित्रों कुछ ऐसी बातें अनजाने में कही जाती है जो सामने वाले व्यक्ति के सीधे दिल पर लगती है। आपके ऊपर का रखा हुआ भरोसा भी कम होगा। साथ ही आपको बता दें मित्रों कि जब भरोसा कम होगा तो कोई भी आपके समक्ष जुड़ने का प्रयास नहीं करेगा। आपको बता दें कि उनके विश्वास को फिर से जीतने की कोशिश करें जिन्होंने आपके ऊपर से विश्वास खोया है। आपके व्यक्तित्व के बारे में हो रही गलतफहमी को दूर करने की कोशिश आपके ही द्वारा की जाएगी और आपको कोशिश करना भी है मित्रों, क्योंकि विश्वास एक ऐसी डोर है जो यदि एक भी बार गलती से टूट जाए तो उसे जोड़ना काफ़ी मुश्किल होता है। तो आप उस डोर को जोड़ने में सफल रहेंगे और काम से संबंधित जो भी बातें हैं धीरे-धीरे वह बातें आगे बढ़ेगी। थोड़ा संयम बनाए रखकर काम करते रहना होगा और पार्टनर के स्वभाव में आ रहे बदलाव को जानने की कोशिश करनी होगी। साथ ही आपको अपचन की तकलीफ अधिक रह सकती है। मित्रों, काम की अपेक्षा के अनुसार ही आगे बढ़ेगा। आप जैसा काम करेंगे काम भी वैसा ही आगे बढ़ेगा। तो आपको अपने अंदर उत्पन्न हो रहे आलस की वजह से इस समय का उचित फायदा नहीं उठा पाएंगे। आपके अंदर एक बहुत ही नकारात्मक गुण है और वह गुण है आलस। जब तक आप आलस को त्यागेंगे नहीं तब तक जीवन में सफल होने के सपने देखना भूल जाइए मित्रों। लोगों के साथ ठीक से बने रहने की वजह से आप लोगों के करीब महसूस करेंगे।
लोगों के साथ आपकी जो संवाद है, जो बातें हैं, वह ठीक से बनी रहेगी, जिससे आप लोगों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ पाएंगे और आर्थिक बातों में आपको प्रगति नजर आएगी। फिर भी जीवन शैली भी आपकी अपेक्षा के अनुसार बनी रहेगी। आर्थिक बातों में प्रगति नजर आएगी, जिससे आपकी आर्थिक स्थिति अच्छी होगी और आर्थिक स्थिति अच्छी होगी तो आप परिवार का ध्यान अच्छी तरह से रख पाएंगे। काम को आगे बढ़ाने के लिए फिलहाल समय आपके पक्ष में रहेगा और टारगेट को जल्द से जल्द पूरा करने की कोशिश करनी होगी। मित्रों, पारिवारिक बातों की वजह से अपने रिलेशनशिप पर बिल्कुल भी असर ना होने दें। स्वास्थ्य से संबंधित कुछ तकलीफ आपको बहुत देर तक सता सकती है। अब इस तकलीफ का अंदाजा आपको बिल्कुल भी नहीं है कि यह तकलीफ कितने समय तक आपके पास रहेगी। मित्रों, आपको बता दें कि कुछ लोगों के साथ आपके संवाद बिगड़े हुए थे, तो उन संवादों को ठीक करने की जल्द से जल्द आपको कोशिश करनी होगी और आपके द्वारा कोशिश की भी जाएगी, लेकिन कहीं ना कहीं आपकी उस कोशिश में कोई ना कोई कोई ना कोई कमी जरूर रहेगी। यदि आपको इंसान महत्वपूर्ण नहीं लगते हैं तो बिगड़ी बातों के बारे में अधिक अफसोस करके खुद को तकलीफ ना दें। जो बातें बिगड़ गई हैं उन्हें छोड़ दें और जो बातें आपके पक्ष में हैं, जिन्हें आप संभाल सकते हैं, उन्हें संभालें। मित्रों, घर की सजावट से संबंधित बातों पर आपका अधिक ध्यान बना रहेगा। किसी भी प्रकार की चिंता में खुद को अधिक ना उलझाएं, क्योंकि जब आप स्वयं के ऊपर अधिक चिंता और दबाव महसूस करेंगे तो आपके मन में नकारात्मकता और हीनता की भावना बढ़ेगी और नकारात्मकता और हीनता की वजह से आप अपने जीवन में कोई गलत निर्णय, कोई गलत कदम भी उठा सकते हैं। किसी भी प्रकार की चिंता में खुद को अधिक ना उलझाएं, क्योंकि अगले कुछ दिनों में बातें आपकी मर्जी के अनुसार ठीक होगी। जैसा कार्य और जैसा काम आप चाहते हैं, जैसी बातें आप अपने जीवन में चाहते हैं, वैसी बातें समय के अनुसार ठीक हो जाएगी। आपके करियर को नया मोड़ प्राप्त होने वाला है, इसलिए अपने काम से संबंधित जिम्मेदारियों को ठीक से निभाने की कोशिश करनी होगी। मित्रों, करियर को नया मोड़ प्राप्त होगा तो जल्द ही जीवन में भी एक नयापन आएगा। तो आपको बता दें कि अपनी जिम्मेदारियों को ठीक से निभाने की कोशिश करें। किसी व्यक्ति के द्वारा मिले हुए प्रस्ताव के बारे में सोच समझकर ही आगे बढ़ें और सेहत में आपको सकारात्मक बदलाव नजर आएगा। आपकी एक गलत आदत है और वह आदत है भावनात्मक उलझने।
आपकी भावनात्मक उलझनें अधिक रहेगी, लेकिन आप बाहर निकल की बजाय खुद को उसी के अंदर ज़्यादा उलझा रहे हैं, जिसके कारण लोगों की आपके ऊपर थोड़ी नाराजगी बनी रह सकती है। आप अपनी बातों को खुद होकर ही सुलझाने की कोशिश कर रहे हैं, जिसके कारण लोगों के साथ दूरियां बनाए रखना आप पसंद करेंगे। मित्र परिवार के लोग आपको मदद करने की चाह रखते हैं, इसलिए उनके साथ अपनी तकलीफ की चर्चा जरूर करें। जो तकलीफ आपको सता रही है, जो तकलीफ आपको ज़्यादा तकलीफ दे रही है, अब तकलीफ तकलीफ को ही काटती है ऐसा ज़रूरी नहीं है मित्रों। रिलेशनशिप में आ रही दरार को मिटाने के लिए पार्टनर के साथ चर्चा करके एक दूसरे की तकलीफ़ों को दूर करने की कोशिश करें और आपको बता दें कि इस वक्त आप थोड़ा सा आराम भी जरूर करें। तो मित्रों, वीडियो की समाप्ति अब यहीं पर होती है। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में गुरु जी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य लिखिएगा। गुरुदेव आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करेंगे। और मित्रों, दैनिक राशिफल एवं रोजाना ज्ञानवर्धक वीडियो की प्राप्ति के लिए आप सभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे अभी जुड़ जाइएगा।